अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन ज़िंदगी हर लूजर को वो एक मौका ज़रूर देती है, जिसमें वो विनर बन सकता है। आ रहा हूँ। माल उतारे हम, गोदाम संभाले हम, और मुनाफा वो ले जाता है। खुद का धंधा शुरू करते हैं।
अपने धंधे के लिए बैकिंग चाहिए साहब।
भाई नहीं, डेयरिंग बनिए का दिमाग, मियाँ भाई का डेयरिंग, दोनों है अपने पास। ये था रईस की ज़िंदगी का एक हिस्सा, और भी बाकी है। सब्सक्राइब कीजिए और बाकी के हिस्से भी देखिए। मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊँगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊँगा। आ रहा हूँ। अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन ज़िंदगी हर लूजर को वो एक मौका ज़रूर देती है, जिसमें वो विनर बन सकता। मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊँगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊँगा। अभी बाकी मेरी कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है।
तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के।
दोस्तों, वैसे तो srk की यानी कि शाहरुख खान की पर्दे पर, बड़े पर्दे पर बहुत सारी फिल्में हमने देखी है, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जो हमें जो दशकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों, इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी। दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नज़र नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी ज़रूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने ज़रा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे।
दोस्तों, मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हो। मूवी के स्टार कास्ट को लेकर इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी। दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घूंटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी।
इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत-, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हो। फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दशकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी।
दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घूंटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी ज़रूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने ज़रा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर द टॉप या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म।
अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता है। आ रहा हूं।
माल उतारे हम, गोदाम संभाले हम, और मुनाफा वो ले जाता। खुद का धंधा शुरू करते हैं।
अपने धंधे के लिए बैकिंग चाहिए साहब।
भाई नहीं, डेयरिंग बनिए का दिमाग, मियाँ भाई का डेयरिंग, दोनों है अपने पास।
ये था रईस की जिंदगी का एक हिस्सा, और भी बाकी है। सब्सक्राइब कीजिए और बाकी के हिस्से भी देखिए। मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। आ रहा हूं। अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता।
मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। अभी बाकी मेरी कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है।
तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के।
अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म। दोस्तों वैसे तो srk की यानी कि शाहरुख खान की पर्दे पर, बड़े पर्दे पर बहुत सारी फिल्में हमने देखी है, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दशकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी। दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फेक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे, और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं। फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दशकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म Raees के बारे में।
तो दोस्तों, इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी। दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा।
इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए, ये फिल्म, फिल्म ऐसी है जो हमें जो दशकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों, इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी। दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी।
इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत-, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म।
अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता है। आ रहा हूं।
माल उतारे हम, गोदाम संभाले हम, और मुनाफा वो ले जाता।
खुद का धंधा शुरू करते हैं।
अपने धंधे के लिए बैकिंग चाहिए साहब।
भाई नहीं, डेयरिंग बनिए का दिमाग, मियाँ भाई का डेयरिंग, दोनों अपने पास।
ये था रईस की जिंदगी का एक हिस्सा, और भी बाकी है। सब्सक्राइब कीजिए और बाकी के हिस्से भी देखिए।
मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। आ रहा हूं। अम्मी जान कहती थी दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता।
मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। अभी बाकी मेरी कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है।
तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के।
ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत-, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं। इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी।
दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घूंटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी ज़रूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने ज़रा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहां पर एक दबंग हीरो होता था, जहां पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं। फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दर्शकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी। दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घूंटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे।
और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं क्यों क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म, इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी। दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उसमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी।
इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत-, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हो।
अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता है। आ रहा हूं।
माल उतारे हम, गोदाम संभाले हम, और मुनाफा वो ले जाता।
खुद का धंधा शुरू करते हैं। अपने धंधे के लिए बैकिंग चाहिए साहब।
भाई नहीं, डेयरिंग बनिए का दिमाग, मियाँ भाई का डेयरिंग, दोनों है अपने पास।
ये था रईस की जिंदगी का एक हिस्सा, और भी बाकी है। सब्सक्राइब कीजिए और बाकी के हिस्से भी देखिए।
मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। आ रहा हूं। अम्मी जान कहती थी दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता।
मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। अभी बाकी मेरी कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है।
तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के।
अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा, इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं। यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे।
आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए, ये फिल्म फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दर्शकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी। दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब शराब के लिए घूटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादातर रोमांस, लेकिन ज़्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नजर नहीं आएगी। तो जाइए, ये फिल्म ऐसी है जो हमें जो दर्शकों तक याद की जाएगी।
इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हम बात करने वाले हैं फिल्म Raees के बारे में।
यानी कि हम इस मूवी में कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी।
तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर।
दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फेक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी।
इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है Mahira Khan, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में।
शाहरुख खान की जितने भी फिल्म है उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से Raees मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे नवाजुद्दीन सिद्दीकी, माहिरा खान, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा।
और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी।
फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ यहाँ पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी मां के साथ।
दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उसमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से Raees मूवी ही है।
बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला।
दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, माहिरा खान, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा।
और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल।
फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ यहाँ पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ।
तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआना यानी कि जायजा और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफेद है, यानी कि जो बहुत सादी शराब की
बचपन से ही फिल्म आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी।
और फिर
इस फ़िल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फ़िल्मों में देखने को मिलता है।
शराब के लिए राजनीतिक दलों षड्यंत्रों का सिलसिला और
कुछ ऐसा नहीं है फैमिली के साथ बैठकर से शुरू होता है।
चोर तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा यानी कि और अब बारी खामी तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों Raees मूवी की जो कहानी वो बहुत ही सफेद है यानी जो सादी फ़िल्म तुरंत ही समझ में आ जाएगी।
फ़िल्म में आपको एक चीज़ गारंटी के साथ कहता हूँ वो है एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट और इस फ़िल्म में और एक बात के दशक शूट की कहानी के दशक की
इस फ़िल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फ़िल्मों में देखने को मिलता है।
के दशक ये मॉडर्न जमाने बिल्कुल भी नहीं
ऐसा नहीं जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख
हमदर्दी पैदा नहीं करता बल्कि लंबाई बढ़ाता
आपको एक भरपूर मिलेगी। मैं आपको गारंटी के साथ वो है एंटरटेनमेंट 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 और ये दोनों ना किसी भावना को और ना ही इस
के साथ शाहरुख के फीके लगते हैं क्योंकि नए नए पहलू नजर नहीं और एक बात ये फ़िल्म
1980 के दशक शूट की कहानी साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है।
का मतलब है के दशक ये मॉडर्न जमाने की हमें
बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। लेकिन ज़्यादातर लेकिन ज़्यादातर
रोमांस आपके हमदर्दी पैदा नहीं करता बल्कि और का अभिनय भी हमें माहिरा के साथ
लंबाई माहिरा इसके अलावा मुझे लगा कि स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता और हो सकता तो ये थी इस मूवी की खामियाँ।
फीके लगते हैं क्योंकि किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस की स्क्रिप्ट अपना कहने का मतलब है दोनों को साथ में देखते हुए हमें रोमांस की भावना नजर नहीं आती जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है।
आगे बढ़ते खूबियों की तरफ़। तो पहली खूबी हम सभी उनको जानते हैं।
हमें अच्छे लगते लेकिन ज़्यादातर रोमांस सीन्स इस फीके लगते हैं।
शाहरुख खान। लेकिन ज़्यादातर और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का थोड़ा और अच्छा ज्यादा अगर हो सकता था।
पर ले जाकर दमदार बना देता है। कि शाहरुख खान को लिया गया है हो सकता था। यानी कि थोड़ा और क्रिस फ़िल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं तो भी ये फ़िल्म थिएटर्स इस फ़िल्म तो मूवी पहली खूबी है हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने सभी उनको जानते हैं शाहरुख खान जिनके
तो ये थी इस मूवी की आगे बढ़ते हैं पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई हमें नजर आएगी। सभी उनको अपने हिलने की थोड़ी भी ज़रूरी नहीं कहने का कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती बहुत ले जाकर दमदार बना देता है।
नहीं चाल ढाल डायलॉग डिलीवरी और अपने और ये ऐसा इस मूवी और उनकी ज्यादा है।
यानी कि इस फ़िल्म में शाहरुख खान को लिया गया है ध्यान जाने ही और शाहरुख खान के फैंस के लिए मैंने नहीं करोगे तो भी ये थिएटर्स में ऊँचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी हमें नजर फ़िल्म के हर एक दृश्य शाहरुख खान Nawazuddin Siddiqui थोड़ी भी ज़रूरी नहीं कहने का कहने का मतलब है
एडवर्टाइजमेंट कहा था फ़िल्म ट्रीट साबित होती है। मज़बूत स्तंभ की तरह खड़े हैं की जो अपने अपनी बेहतरीन इस फ़िल्म की दूसरी गलती संभाले
नहीं चाल ढाल डायलॉग डिलीवरी और अपने और ये उनके रोल से कनेक्ट हो जाएगा और इनके साथ ही साथ के फैंस के लिए जैसा कि मैंने पहले भी कहा था ये फ़िल्म आसान सुलझा हुआ बनाते हैं।
रोल अच्छा है देखते ही की खामियों की तरफ़ ध्यान जाने और शाहरुख खान फ़िल्म के को बहुत ही ज़्यादा साबित होती है। इस फ़िल्म में दूसरी
इस फ़िल्म का एक और मज़बूत पहलू है वो है के
मज़बूत प्लेयर की तरह खड़े हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी।
आज तक किसी भी मूवी के ऊपर तालियाँ नहीं बजाई
अभिनय से एक्टिंग से।
लेकिन ये मूवी दूसरी और को मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में।
इस फ़िल्म की देखने के बाद संभाले हुए है और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएँगे आप।
कहने का मतलब है कि जब मैं ये फ़िल्म देखने के देखने के लिए गया था, इस फ़िल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियाँ और सीटियाँ बजाऊं।
और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फ़िल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं।
और ये फ़िल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी।
इस फ़िल्म का एक और मज़बूत पहलू है वो है इस मूवी के डायलॉग।
अगर हम बात करें तो इस फ़िल्म की स्क्रिप्ट के बारे में तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है।
मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियाँ नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में।
इस फ़िल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है, आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो।
कहने का मतलब है कि जब मैं ये फ़िल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फ़िल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियाँ और सीटियाँ बजाऊं और ये फ़िल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी।
और इस फ़िल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ़ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फ़िल्म की गानों की बात करें, म्यूज़िक की, तो इस फ़िल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है।
अगर हम बात करें तो इस फ़िल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है लैला में लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफ़िस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफ़िस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफ़िस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे।
इस फ़िल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है, आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो।
दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला में लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था।
और इस फ़िल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर एक और बात, ये फ़िल्म सत्तर और अस्सी की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है।
वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फ़िल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फ़िल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला में लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफ़िस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफ़िस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफ़िस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे।
और इस फ़िल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी अस्सी के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएँगे। दोस्तों दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला में लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था।
दोस्तों मुझे पर एक दबंग हीरो होता था, जहां पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे।
एक और बात, ये फ़िल्म सत्तर और अस्सी की दशक और आप उन मूवीज को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे।
आप ये सिनेमा प्रभावित है और इस फ़िल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी अस्सी के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहां पर एक दबंग हीरो होता था, जहां पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे।
ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फ़िल्म है, ये एक बढ़िया फ़िल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फ़िल्म के सेट पर आपको हर चीज ओवर the टॉप या बनावटी बिल्कुल भी नजर नहीं आएगी। तो जाइए ये फ़िल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फ़िल्म एक ऐसी फ़िल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं।
अम्मी जान कहती थी, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन ज़िंदगी हर लूजर को वो एक मौका ज़रूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता है। आ रहा हूँ।
माल उतारे हम, गोदाम संभाले हम, और मुनाफा वो ले जाता।
खुद का धंधा शुरू करते हैं। अपने धंधे के लिए बैकिंग चाहिए साहब।
भाई नहीं, डेयरिंग बनिए का दिमाग, मियाँ भाई का डेयरिंग, दोनों है अपने पास।
ये था रईस की जिंदगी का एक हिस्सा, और भी बाकी है। सब्सक्राइब कीजिए और बाकी के हिस्से भी देखिए। मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। आ रहा हूं। अम्मी जान कहती थी दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, विनर्स एंड लूजर्स। लेकिन जिंदगी हर लूजर को वो एक मौका जरूर देती है जिसमें वो विनर बन सकता। मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। अभी बाकी मेरी कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है।
तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के।
दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज्यादातर रोमांस, लेकिन ज्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाय भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को, देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं, और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट, इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घ-, घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहाँ पर एक दबंग हीरो होता था, जहाँ पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे।
आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए, ये फिल्म फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दर्शकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी। दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब शराब के लिए घूंटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला उसमें दिखाई देगी। दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फेक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों, इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घूंटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों, ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नजर नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न जमाने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा, माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस की भावना नजर नहीं आती है जो एक हीरो और एक हीरोइन के बीच में होता है। हाँ, कुछ कुछ सीन्स हमें अच्छे लगते हैं, लेकिन ज्यादातर रोमांस, लेकिन ज्यादातर सीन्स फीके लगते हैं और माहिरा का अभिनय भी हमें फीका ही लगा। इसके अलावा मुझे लगा कि इस मूवी का स्क्रीन प्ले थोड़ा और अच्छा हो सकता था, यानी कि थोड़ा और क्रिस्प हो सकता था। तो ये थी इस मूवी की खामियां और हम आगे बढ़ते हैं इस फिल्म की खूबियों की तरफ। तो रईस मूवी की पहली खूबी है, हम सभी उनको चाहते हैं, हम सभी उनको जानते हैं, शाहरुख खान, जिनके व्यक्तित्व का करिश्मा इस फिल्म को बहुत ही ऊंचे स्तर पर ले जाकर दमदार बना देता है। यानी कि इस फिल्म में शाहरुख खान को लिया गया है और उनकी फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है, अगर फिल्म का एडवर्टाइजमेंट नहीं करोगे तो भी ये फिल्म थिएटर्स में एक ऊंचे पायदान पर चढ़ते हुए हमें दिखाई देगी, हमें नजर आएगी। फिल्म के हर एक दृश्य में शाहरुख खान ने अपने किरदार से हिलने की थोड़ी भी जरूरी नहीं समझा। कहने का मत, कहने का मतलब है उन्होंने जरा सी भी गलती नहीं, अपनी चाल ढाल, डायलॉग डिलीवरी और अपने हाव भाव, और ये ऐसा करते करते इस मूवी की खामियों की तरफ आपका ध्यान जाने ही नहीं देते। और शाहरुख खान के फैंस के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, ये फिल्म एक ट्रीट साबित होती है। इस फिल्म में दूसरी ओर पर एक मजबूत स्तंभ, एक मजबूत प्लेयर की तरह खड़े हैं Nawazuddin Siddiqui, जो अपने बेहतरीन अभिनय से, अपनी बेहतरीन एक्टिंग से इस फिल्म की दूसरी ओर को संभाले हुए हैं। और उनका रोल इतना अच्छा है कि देखते ही उनके रोल से आपको कनेक्ट हो जाएंगे आप। और इनके साथ ही साथ जीशान और नरेंद्र झा फिल्म के बाकी सफ़र को बहुत ही ज़्यादा आसान और सुलझा हुआ बनाते हैं। इस फिल्म का एक और मजबूत पहलू है, वो है इस मूवी के डायलॉग्स। मैंने आज तक किसी भी मूवी के ऊपर हुडिंग या फिर तालियां नहीं बजाई है दोस्तों, लेकिन ये मूवी देखने के बाद मेरा ऐसा मन किया कि मैं ठहर के ताली, सीटी और चीकू चिल्लाऊं इस मूवी के लिए थिएटर्स में। कहने का मतलब है कि जब मैं ये फिल्म देखने को देखने के लिए गया था, इस फिल्म ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस मूवी के लिए तालियां और सीटियां बजाऊं। और ये फिल्म की स्क्रिप्ट आपको भी मजबूर कर देंगी। अगर हम बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट के बारे में, तो इस मूवी की स्क्रिप्ट इस मूवी की स्क्रिप्ट कसी हुई है और इस मूवी का बैकग्राउंड स्कोर आपको और भी ज़्यादा रोचक, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट देता है। इस फिल्म के दृश्यों का फिल्मांकन प्रभावशाली है, यानी कि जो इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ता है आप उसे जल्द से अपने दिमाग से, अपने दिल से, अपने जहन से निकाल नहीं पाते हो। और इस फिल्म के निर्देशक और सिनेमेटोग्राफर वो दोनों ही बड़े ही तारीफ के पात्र हैं, उन्होंने भी अच्छी मेहनत की है। फिल्म की गानों की बात करें, म्यूजिक की, तो इस फिल्म में एक गाना है उड़ी उड़ी जाए, जालिमा और लैला मैं लैला, ये सब गाने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही हिट हो चुके हैं, यानी कि बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं, बॉक्स ऑफिस में आने के पहले ही सारे के सारे गाने हिट हो चुके थे। दोस्तों मुझे आज भी याद है सनी लियोनी का एक गाना था लैला मैं लैला, वो पार्टियों में रात रात भर तक चलते रहता था। एक और बात, ये फिल्म 70 और 80 की दशक से ये सिनेमा प्रभावित है और इस फिल्म में जो भी शूटिंग होती है वो भी उसी तरीके का, यानी कि पुराने ज़माने का सब कुछ किया गया है, क्योंकि ये कहानी 80 के दशक में घटती है और इसे देखकर आपको लार्जर देन लाइफ सिनेमा और उनके नायक एक बार फिर से आपको याद आ जाएंगे दोस्तों, जहां पर एक दबंग हीरो होता था, जहां पर बहुत सारा मनोरंजन होता था और कई सारे गाने आपको पर्दे पर, बड़े पर्दे पर देखने को मिलते थे। आप और आप उन मूवीज़ को, उन सीन्स को, उन गाने को बहुत ही अपने दिल से एंजॉय कर पाते थे। ठीक उसी तरह ये सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म है। ये एक बढ़िया फिल्म है, पर वास्तविकता की एक छोटी सी झलक के साथ। यहाँ पर फिल्म के सेट पर आपको हर चीज़ ओवर the top या बनावटी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। तो जाइए ये फिल्म अपने फैमिली के साथ देखिए दोस्तों। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं। फिल्म ऐसी है जो हमें, जो दर्शकों तक याद की जाएगी, यानी कि हम बात करने वाले हैं फिल्म रईस के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म की अगर मैं स्टार कास्ट के बारे में बात करूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट को लेकर। इस मूवी में स्टारर है शाहरुख खान, हम सब जानते हैं, और एक नया चेहरा हमें इस मूवी में देखने को मिलेगा, वो है माहिरा खान, जो कि इस फिल्म के लीड हीरोइन के तौर पर अपने आप को प्रदर्शन कर रही है इस मूवी में। और इस मूवी में एज ए सपोर्टिंग रोल हमें आयुब जी भी दिखाई देंगे और सनी लियोनी भी हमें इस मूवी में एज ए कैमियो रोल, जो आइटम सॉन्ग लैला मैं लैला, उसमें दिखाई देगी। दोस्तों ये एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर आप अपने आप को सेटिस्फैक्शन दे सकते हैं कि मैंने एक अच्छी फिल्म देखी। शाहरुख खान की जितने भी फिल्म्स हैं उनमें से सबसे बढ़िया फिल्म मेरे ख्याल से रईस मूवी ही है। दोस्तों इस मूवी का निर्देशन किया है राहुल ढोलकिया ने और शाहरुख के साथ साथ रईस में अहम किरदारों में नजर आएंगे Nawazuddin Siddiqui, Mahira Khan, अतुल कुलकर्णी, जीशान और नरेंद्र झा। फिल्म की कहानी की बात करें तो फिल्म की कहानी गुजरात के फतेहपुर नगर से शुरू होती है, जहां पर रईस का बचपन अपनी मां के साथ, यहां पर जहां पर वो छोटा था वो बहुत गरीब थे और उनका बचपन गरीबी में ही बीता, यानी कि गुजर रहा है अपनी माँ के साथ। बचपन से ही रईस शराब की तस्करी यानी कि धंधे में घुस जाता है और फिर शुरू होते हैं शराब, शराब के लिए घुटों में, यानी कि जहां पर शराब पिया जाता है वहां पर राजनीतिक दलों की राजनीति, षड्यंत्रों का सिलसिला, और वहीं से शुरू होता है चोर पुलिस का खेल। तो दोस्तों ये था कहानी का थोड़ा सा मुआवना यानी कि जायजा। और अब बारी इस फिल्म के खामियों की। तो पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, रईस मूवी की जो कहानी है वो बहुत ही सफ़ेद है, यानी कि जो बहुत सादी फिल्म है, आपको तुरंत ही समझ में आ जाएगी। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जो आपको मसाला फिल्मों में देखने को मिलता है। इस फिल्म में कुछ ऐसा नहीं है जिसको आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते हो। इस फिल्म में आपको एक चीज़ भरपूर मिलेगी, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। और इस फिल्म में आपको कोई नए तरीके या फिर नए पहलू नज़र नहीं आएंगे। और एक बात, ये फिल्म 1980 के दशक में शूट की कहानी बताती है। 1980 के दशक की कहानी, 1980-90 के दशक की कहानी बताती है। इस फिल्म में आपको ये मॉडर्न ज़माने की सीन्स बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। रईस का बचपन आपके मन में हमदर्दी पैदा नहीं करता, बल्कि लंबाई बढ़ाता है फिल्म की। माहिरा माहिरा के साथ शाहरुख के दृश्य फीके लगते हैं क्यों क्योंकि ये दोनों ना किसी भावना को जन्म दे पाते हैं और ना ही इस फिल्म की स्क्रिप्ट में अपना कुछ योगदान। कहने का मतलब है कि इन दोनों को साथ में देखते हुए हमें वो रोमांस।